हेलो गाईस स्वागे था आप सभी का मेरे यूटीब चैनल में जिसका नाम है इंडियन विलोगर हारती आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा वीडियो जिससे आपको थोड़ा आइडिया हो चाहेगे कि आप किसी पार्टेज में किसी फंक्शन में जा रहे हैं तो आप अपनी ड्रेस के साथ कैसे एरिंग कैसे वियर कर सकते हैं मेरे पास जो एरिंग कलेक्शन है मैं आपको दिखाऊंगी और आपको उससे थोड़ा आइडिया मिलेगा कि आप कैसे अपने एरिंग कैसे किस ड्रेस के साथ किस उसके साथ वियर कर सकते हैं तो आप इसको किसी भी अपने वेस्टन के साथ तो यह आपका जाए गई और लेकिन आप इसे किसी जिन्स टॉप के साथ आपके पास कोई स्टाइलिस सा टॉप है तो आप उसको इसके साथ इसको वेर कर सकते हो और यह किसी सूट्स के साथ भी आपका जा सकता है तो आपको सेंड है मेरे पास यह पुछी है यह एरिंग ब्यूटिफिल एरिंग्स और इसन पर है दिडिग और रेड कलर की साद़ आप यह वियर कर सकते हैं लेकिन ये सूट या साड़ी के साथ ही जादा जाएंगे बाकी आपको जैसे comfortable लगी है आप इसे wear कर सकते हैं और इसका color red है इसमें red और white नग है इसमें red और white नग है तो फिर ये red के साथ ही जादा जाएगा और third one है ये orange color के earrings as you can see ये orange color के earrings है इसे आप अपने किसी orange suit के साथ डाल सकते हैं और आपने किसी साड़ी के साथ भी डाल सकते हैं अगर कुछ हलका चाहते हैं तो कुछ heavy नहीं डालना चाहते हैं तो it's a beautiful और ये जादा heavy भी नहीं है नेक्स्ट है मेरे पास ये जुम्किया टाइप है ये मेरे एजबन लेके आये थे जब वो अपना टॉर पर गए थे तो फिर वहां से लेके आये थे मनाली से और ये जुम्किया है इसको आप किसी पार्टी वियर उस पर एथेनिक उस पर वियर कर सकते हैं किसी उस पर आप इसे वेस्टन पर तो ये शैद जाएगा नहीं लेकिन आप किसी या तो हाई इस पर ब्लैक मोती लगे वे है या तो आप किसी ब्लैक साडी पर मुझे लगता है कि ब्लैक साडी पर ये जादा अच यह भी मुझे काफी अच्छा से लगे थे इसले मैंने पर्चेस कर लिये थे और इसमें तीन तरह के यह गोल्डन वाइट और ब्लैक कलर की लीफ हैं आप इसे ब्लैक वाइट या किसी गोल्डन रेस्ट यह वेस्टन पर जादा अच्छ जाएंगे लेकिन किसी आप पर सूप इरिंग्स और इण आप इसे सूप के साथ बहुत ही सुनदर लगेंगे आप इसे गोल्डन वाइट रेड किसी बीस कलर के साथ डाल सकते हैं क्योंकि वाइट और गोल्डन कलर का कॉम्बिनेशन है इसमें तो यह बहुत अच्छे लगेंगे और नेक्स्ट है मेरे पास यह एंटिक में हैं, तो आपको यह बहुत ही अच्छे लगते हैं, किसी भी सूट पर, किसी कूर्थी पर, और किसी college going girls हैं, तो आप अपने किसी कूर्थी पर, किसी वैसे भी जैनस टोप, अगर आपको यह टोप इस कलर का है, तो भी यह ब्यूटिफुल लगेंगे, और यह साड़ी पे किसी रेड सूट पे और किसी लहंगा आपने कोई क्रोप टोप डाला है उसमें बहुत अच्छे लगेंगे और मुझे यह तने अच्छे नहीं लगते हैं तो मैं इसे कम ही यूज करती हूं और तो मैंने फिर भी काफी डाले तो मुझे यह यहाले पसंद नहीं है तो मैं इसे कम ही डालती हूं और नेक्स है मेरे पास यह यह टोप्स है लेकिन ब्यूटिफूल है इसका दूसरा पढ़ा होगा कहीं पर यह हैं ब्राउन कलर में कोफी कलर में और यह मस्त लगते हैं आपको किसी मेरे पास तो एक क्रोप टोप था ब्राउन कलर का कोफी कलर क मैं उसके साथ इसको वेयर करते हूँ और मेरे पास इस कलर की साड़ी भी है मैं उसके साथ भी वेयर करते हूँ से बहुत ही सुंदर लगते हैं एक फ्लावर की तरह ही है as you can see और एक है अब मेरे पास ये बाली इसमें है लाइट सूधिं से कलर्स जैसे समर्स में आपकी ऐसे लाइट लाइट से कलर की कोई ड्रैसिस हैं सूट से साड़ी है तो आप उसके साथ ही से वेयर कर सकते हैं you can see मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन अभी तक मैंने इसे वेयर किया नहीं है और जल्दे किसे फंक्शन कारी में इसे वेयर करेंगे और यह देखिए it's a beautiful silver color silver color यह मेरा एक black color का सूटा मैं उस पे वेयर करती हूँ है बहुत ही अच्छा जाता black color पे और बाकी है और भी किसी color पे काफी colors पे जा सकता है क्योंकि इस में देखिए multi colors दिये हैं लेकिन मैं इसे black color पे prefer करती हूँ डालना it's looking beautiful next है मेरे पास यह यह वाले earrings next है और यह तो बहुत ही अच्छा लगते हैं यह मैंने कई बार डाल चुके हैं यह आप किसे भी western के साथ डाल सकते हैं college going girls डाल सकती हैं और आप किसे अब यह है मेरे last earrings यह personally मुझे बहुत ही अच्छा लगते हैं इसका color है silver और आप देख सकते हैं इसका color है silver और इस पे है pink और orange color के इस पे मुटी लगे वे हैं और पिकोक बना हुआ है यह बहुत ही प्यारा सा और मुझे यह बहुत ही अच्छा लगे थे मैं नैनी ताल हम जब गूमने गए थे वहां से purchase किये थे और यह अभी तक मैंने डाले नहीं हैं किसी भी function में किसी अब आपको मेरा इस पूशने वाला आपने लिया कहां से आई है और अगर आपको मेरा इस वीडियो पसंद आया तो प्लीज कमेट जरूर किजा के करा कीजिए ताकि मुझे भी पता चलता रहे कि आपको किस टैप के वीडियो अच्छे लग रहे हैं और कोंसे आप वीडिय तिल दें बाइ